Hey guys, Divyansh, welcome back to another episode of Football Daily. और आज के एपिसोड की भाई हमारी जो पहली अपडेट है भाई, एक थोड़ी सी हमारी इमोशनल फेयरवेल होगी यहाँ पर। भाई देखो यार, एक चीज़ होती है कि लाइक वो एक, इसको ना मैं कैसे david de gea वाली सिचुएशन को ना एक एग्जांपल से जो कि बहुत पथेटिक भी हो सकता है, लेकिन I don't know like वो रिलेट कर पाओगे नहीं कर पाओगे। जैसे शादी होती है ना, तो शादी में जो दुल्हन के घर वाले होते हैं ना, वो सारे फंक्शन में पूरा ध्यान लगा रहे होते हैं कि अच्छा ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, इतना बड़ा फंक्शन है तो वो चार पाँच दिन, छः सात दिन, आठ नौ दस दिन, पता नहीं कितने दिनों से वो इस सारे कामों में लगे रहते हैं। लेकिन अल्टीमेटली इन सारे कामों में एक चीज़ भूल जाते हैं कि एक मोमेंट वो भी आएगा जब दुल्हन निकलेगी और रोना पड़ेगा। ये david de gea वाली सिचुएशन में ना बहुत सिमिलर है। पूरे पिछले एक दो हफ्ते की बात करें, तीन हफ्ते की बात करें, onana की डील की बात करें, सेंटर फॉरवर्ड की डील की बात करें, मिडफील्डर की डील की बात करें, टेक ओवर की डील की बात करें, इन सारे कामों में हम इतने व्यस्त हो गए कि हम ये भूल गए कि अल्टीमेटली हमारी इस Manchester United फैमिली में से एक बहुत बड़ा लेजेंड, एक ऐसा बंदा जो कि 20 साल की उम्र में आया था और आज वो रिकॉर्ड और हिस्ट्री बना के Manchester united को एक बहुत ही अनसर्टेन सिचुएशन में अलविदा कह रहा है, और वो कोई और नहीं बल्कि david de gea है। 2011 में एथलेटिको मैड्रिड से ज्वाइन करने के बाद Manchester united में अपना नाम खुद कमाया है। विनिंग प्रीमियर लीग टीम 2013 में से इकलौता ऐसा प्लेयर है जो कि 2023 यानी कि 10 साल बाद तक भी लाल जर्सी पहन के हमारी Manchester united टीम की जो डिफेंस है उसको कहीं ना कहीं सेव कर रहा था और उसको कहीं ना कहीं संभाल रहा था। ये पता है, it's a maturity when you realise that this is not because कि david de gea को यहाँ पर यूनाइटेड की फैमिली या फिर यूनाइटेड का फैन बेस पसंद नहीं करते इसलिए उसको निकाला जा रहा है, या फिर ये भी आपको मैच्योरिटी होनी चाहिए या हम में मैच्योरिटी होनी चाहिए कि कहीं ना कहीं david de gea एक बहुत खराब प्लेयर नहीं है। It's just कि david de gea या it's rude कि अब ज़रूरत नहीं है टेन हैग को। And it was similar case with Cristiano Ronaldo as well, and it's rude, it's sad, but it is what it is and it is the reality. एक मैनेजर के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखोगे तो उसका सबसे बड़ा धर्म, परमो धर्म उसका यहाँ पर यह है कि वो इस Manchester united को वापस से टॉप पे लेके जाए, टाइटल विनिंग टीम बनाए। एंड फॉर that उसके लिए अगर वहां पर क्रिस्टियानो ronaldo हो, मे बी वेन रूनी हो जाए वहां पे कभी, या फिर कभी वहां पर david de gea जैसे लेजेंड्स हो जाए, या फिर of course the ultimate goat अगर हैरी मैगवायर आ जाए, तो वो उनको यहाँ पर ओवरटेक या फिर ओवरथ्रो करने में ज़्यादा नहीं सोचेगा। खैर तुम ये सोचो कि david de gea के अगर आप मेमोरेबल मोमेंट्स की बात करो तो कितनी बार उसने सेव किया है। It's just कि जो उसका प्लेइंग स्टाइल है वो कहीं ना कहीं अब Manchester united में उसकी ज़रूरत नहीं है अकॉर्डिंग टू टेन हैग। तो it's a very emotional, like आप david de gea के अगर केस से देखोगे। अच्छा, काफ़ी लोग मैं देख रहा था काफ़ी लोग इस चीज़ में थोड़े खिसिया जाते हैं कि david de gea को फेयरवेल नहीं मिली है। मैं भी देखो इस चीज़ से थोड़ा कंसर्न हूँ कि यार फेयरवेल नहीं मिली है। एंड I think अगर david de gea को पहले से पता होता कि यहाँ पर उसका जो करियर है वो डेफिनेटली अब manchester united में रिज्यूम नहीं होने वाला था, तो शायद से हमको जो लास्ट गेम था ओल्ड ट्रैफर्ड पे उस पर हम कुछ अच्छा सा कर सकते थे, उस पर यूनाइटेड कुछ अच्छा सा कर सकती थी। लेकिन जो इस टाइप के ट्रांसफर्स होते हैं ना, जो कि डिसअपॉइंटिंग और कन्फ्लिक्टिंग होते हैं, यानी कि म्यूचुअली कुछ डिसाइड नहीं हुआ है बल्कि यहाँ पर खींचातानी चल रही है। david de gea आप कह सकते हो कि ही इज़ वेरी इमोशनल कि वो यूनाइटेड को छोड़ रहा है, but at the same time वो कहीं ना कहीं माँ की और बहन की टेन हैग को गाली दे रहा होगा, because he knew कि कहीं ना कहीं चीज़ें तो निपटाई हैं, उससे पता है कहीं ना कहीं धोखा तो दिया गया है। इफ ही इज, अब तुम कह सकते हो कि यार देखो वो इतना पैसा कमा रहा है, 400 के कमा रहा है, यस वो कमा रहा है, लेकिन वो खुद नहीं ग्लेजर्स के पास जाके उसने अपने पर्चे पे लिखा था कि मेरे को 400 उसको दिया गया था। आदतें यहाँ पर प्लेयर्स नहीं बिगाड़ रहे थे, आद-, अगर आदतें यहाँ के प्लेयर्स की बिगड़ी हुई हैं तो वो बिगाड़ी गई हैं। एंड फॉर that like अगर बार्सिलोना, इसका प्राइम एग्जांपल बारसा भी है, अगर आप यहाँ पर फिलिपे कुटिनो की बात करो, यहाँ पर उस्मान डेम्बेले वगैरह की इनकी पे, पे की बात करो, या फिर आप फ्रेंकी डियोंग की बात करो, तो ये कोई इन प्लेयर्स की गलती नहीं है, ये उस एडमिनिस्ट्रेशन की गलती है जिसने केयरलेसली यहाँ पर ये बकचोदी फैलाई थी। But overall this is a very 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 great career, जो कि यहाँ पर एक बहुत ही बेहतरीन स्पेल जो कि यहाँ पर david de gea का manchester united में एंड होता हुआ दिख हो गया है। एंड ऑफ कोर्स अब यहाँ पर हमारी नजरें रहेंगी कि क्या david de gea सऊदी का कोई ऑफर लेगा या फिर एंड मोमेंट पे वो स्पेन अपने नेटिव कंट्री में भी वापस आ सकते हैं। खैर इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी यहाँ पर onana की। तो देखो यार हाल ही में फैब्रिजियो ने इस चीज़ को कंफर्म किया था कि manchester united onana की डील बहुत जल्दी यहाँ पर हो सकती है। जहाँ पर इंटर में वो भी 3 मिलियन कमा रहा है, यूनाइटेड में शायद 6 मिलियन तो जस्ट ऊपर कमाएगा, यानी कि आप लगा सकते हो कि हंड्रेड, वन हंड्रेड ट्वेंटी आप पर वीक की सैलरी उसको मिलने वाली है, जो कि बहुत बड़ा डिग्रेड है। And to be honest with you the fact कि यहाँ पर onana लाइक पर्सनली टेन हैग अपने टीम में जिस टाइप का गोलकीपर चाहेगा उससे भी 4 कदम आगे का प्लेयर है। इट जस्ट टेल्स यू कि कितना ज़्यादा रेवोल्यूशनाइज होगा इसका बिल्डअप, कितना ज़्यादा अपग्रेड हो जाएगा manchester united का डिफेंस, उसका खेलने का तरीका। और आप कह सकते हो कि ये ना कहते हैं कि आपका सबसे पहला अटैक, जब first step of your attack starts from the goalkeeper and the first step towards your defence starts from your striker. ये एक फिलोसफी जो होती है ना, वो कहीं ना कहीं हमको सच होती हुई दिखेगी इस manchester united स्क्वाड में। इसी के साथ यहाँ पर अगर हम बात करें इंटर की, तो भाई देखो इंटर ने ऑलरेडी अपना जो कवर, कवर प्लेयर है वो भी ऑलरेडी उन्होंने सर्च कर दिया है, विच इज यहाँ पर वो यान सोमर है, जिसके लिए 6 मिलियन का ऑफर वो ऑलरेडी दे रहे हैं बायर्न को। तो मेरे को लगता है कि यहाँ पर यान सोमर को वो लेके आएंगे और onana यहाँ पर आ जाएगा। थोड़ी सी अभी डिटेल्स बची हुई हैं यहाँ पर इंटर और manchester united अभी भी यहाँ पर एग्री नहीं करें हैं, and that is of course the valuation, क्योंकि onana के साथ जो पर्सनल एग्रीमेंट है वो तो एक हफ्ते पहले का ही साइन हो रखा है। तो ये एक डील है जो कि होने वाली है। And ultimately when you look at the like look at the whole environment जो कि यूनाइटेड कवर कर रहा है, जहाँ पर आपका टेक ओवर है, जहाँ पर आपका मेसन माउंट का था, डील अच्छी जा रही है, बिल्कुल अच्छी जा रही है। इसी के साथ अगर बात करें अब थोड़ी सी सास बहू और सीरियल यानी कि psg की, देखो सबसे पहले तो हमको neymar का समझना पड़ेगा। अब हाल ही में यहाँ पर दो स्टोरी निकल के आई है neymar से। देखो सबसे पहले तो ये है कि और दोनों थोड़ी सी इंटरकनेक्टेड हैं। अब यहाँ पर अगर फ्रेंच अगर एक पंडित की बात करें तो उन्होंने यहाँ पर इस चीज़ पे रिएक्ट करते हुए ये कहा है कि लुइस एनरिके को neymar को रियूनाइट नहीं करना चाहिए, लाइक neymar को वापस से अपनी बेस्ट शेप में लेके आना है, फिर अपने टीम का बेस्ट स्टार बनाना, even in the presence of Kylian Mbappe, कि भाई एम्बापे वहां है लेकिन हम फिर भी neymar को अपना बेस्ट स्टार बनाएंगे, उससे फायदा कुछ नहीं है। अब देखो ये पहले पिच इसलिए किया गया था क्योंकि neymar पर्टिकुलरली लुइस एनरिके का खास प्लेयर हो सकता है, क्योंकि दोनों का जो बॉन्ड है वो भी काफी ज्यादा अच्छा है। It's like Neymar Thomas Tuchel का बॉन्ड भी काफी अच्छा है। ऐसे में यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसमें कोई ज्यादा खास फायदा होगा नहीं, क्योंकि उस पंडित की अगर हम बात करें तो उसने अपने ओपिनियन में ये बताया है कि देखो यार इवन if अगर आप मान के चलो कि Neymar is the best man in the world right now, जो कि psg को आगे फॉरवर्ड ले जा सकता है, लेकिन neymar इसको कंसिस्टेंटली कर नहीं पाएगा। आप neymar को बेस्ट निकाल सकते हो, आप neymar अपना बेस्ट इन द वर्ल्ड वाली परफॉर्मेंस दे देगा, लेकिन कितना देगा ये तो आपको भी नहीं पता। और कंटिन्यूसली अगर हम psg को उसका पूरा स्पेल देख के आए तो रिकॉर्ड और डेटा भी इस चीज को यहाँ पर कंफर्म करता है कि आप neymar पे कंसिस्टेंटली डिपेंड नहीं कर सकते। ऐसे में उसने ये चीज कहा कि लुइस एनरिके अगर neymar को रखना चाहता है डिस्पाइट कि उसके लिए एक ऑफर आया तो कहीं ना कहीं एक गलत स्टेप होगा। अब इसी से अगर इंटर रिलेटेड दूसरी स्टोरी की बात करें तो हाल ही में मुंडो डेपोर्टिवो ने ये रिपोर्ट दी है कि न्यूयॉर्क सिटी एफसी यानी कि MLS का एक दूसरा क्लब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड बताया जा रहा है जो कि neymar से है। अब देखो इसी से मिलती जुलती स्पेनिश रिपोर्ट एक और थी रेलेवो, जिन्होंने ये कंफर्म करा कि neymar के एजेंट और यहाँ पर MLS के क्लब्स के एजेंट, यहाँ पर MLS क्लब का नाम एनोनिमस रखा गया है, उनके बीच में नेगोशिएशन हुई है, लेकिन इस चीज़ पे कोई कंफर्मेशन या कंक्लूजन आ नहीं सकता क्योंकि अभी भी आने वाले टाइम में neymar और लुइस एनरिके की वन टू वन कॉन्वर्सेशन होनी है, जिसके बाद ये कंफर्म पता चलेगा कि लुइस एनरिके के पास क्या प्लान है और neymar एक्चुअली में चाहता क्या है। क्योंकि ये बताया गया है कि जो neymar के क्लोज सोर्सेज है वो कह रहे हैं कि देखो यार यूरोपियन फुटबॉल में अभी रहना है, वो डेफिनेटली यहाँ पर आने वाले एक दो साल में अभी और टॉप ऑफ द माउंटेन पे कम्पीट करना चाहता है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ लोग ये भी मानते हैं कि डिस्पाइट कि psg में यहाँ पर काफ़ी अच्छा उसको लाइक दिखता है अपना फ्यूचर कि मैं psg को संभाल सकता हूँ, लीड कर सकता हूँ, रेसिप्रोकेट नहीं हो रहा, psg ये नहीं मानती। और ऐसे में उसके कॉन्ट्रैक्ट को लेके जो यूरोप, यूरोपियन मार्केट में जो दिमाग खराब हो रखा है और सऊदी लाइक उसको थोड़ा सा लेस अट्रैक्टिव लगता है, ऐसे में MLS एक अच्छा ऑफर हो सकता है। एंड पर्टिकुलरली तब जब वहां पर लियोनेल मेसी, लुइस सुआरेज, वहां पर अगर सर्जियो बुस्केट्स की बात करें, जॉर्डी अल्बा की बात करें, इवन if अगर हम आंद्रे इनिएस्ता की बात करें, ये सारे के सारे वहां पर खेलते हुए हमको दिख रहे हैं। एंड आई थिंक अगर न्यूयॉर्क सिटी एफसी की बात करें तो वहां पर डेविड विया, फ्रैंक लैम्पार्ड और आंद्रे पिल्लो, ये तीनों प्लेयर्स वहां पर खेल चुके हैं, तो इस सिचुएशन में यहाँ पर आ रहा है। इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर हमारे सास बहू क्लब के सबसे तीखी सास और तीखी बहू के बारे में, यानी कि एम्बापे और नसर अल खलाफी। देखो हाल ही में लगभग दो दिन पहले ही हमने इस चीज़ पे चर्चा करी थी कैसे नसर अल खलाफी ने आउट ऑफ the nowhere यहाँ पर एक लाइक एक तीसार बॉम्ब फेंक के मारा है एम्बापे के पिछवाड़े पे, जिसको एम्बापे बिल्कुल भी नहीं कर रहा होगा। अब हाल ही में यहाँ पर ये हुआ है कि देखो एम्बापे आया है कैमरून में, और कैमरून में उस पर जो घुमा के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो भी एम्बापे आंसर भी उसको इसी तरीके से दे रहा है कि सबको पता चल रहा है कि देखो किलसी तो हुई है इसकी। लेकिन दिमाग खराब तब हो गया पूरे सोशल मीडिया को और खासतौर से psg से रिलेटेड लोगों का, जब लेक क्विप ने एक इंटरव्यू पब्लिश किया जो कि एम्बापे के साथ इस अभी नहीं बल्कि पिछले महीने ही यहाँ पर रिकॉर्ड कर लिया गया था, तो उसको रिलीज अप किया गया है। लेवल देख रहे हो तो मीडिया पब्लिकेशन का भी भाई दिमाग चलता है उनका। ऐसे में यहाँ पर काफ़ी लोग तो इसी इसी फैक्ट पे ही दिमाग खराब हो गया कि एक महीने पहले ही एम्बापे के जो थॉट प्रोसेस था psg के लिए वो इतना ज़्यादा खराब था। देखो बहुत सारी चीज़ों पे बात करी है, लेकिन जो मेन मेन मोटे मोटे तौर पे जो पकड़ी गई है चीज़ें वो ये हैं कि एम्बापे ने कहा कि देखो मेरे को नहीं पता कि psg चैंपियन लीग क्यों नहीं जीतती, क्योंकि मैं और अगर हम टीममेट्स की बात करें हम तो अपना बेस्ट देते हैं। मैं हमेशा पाँच साल कंजिक्यूटिवली मैं लीग वन का टॉप स्कोरर रहा हूँ, तो मेरे को समझ में नहीं आता कि यहाँ पर psg चैंपियन लीग क्यों नहीं जीतती। शायद से आपको ये सवाल उनसे पूछना चाहिए जो लोग इस टीम को बनाते हैं और जो लोग इस टीम को बिल्ड करते हैं और स्क्वाड बिल्डिंग में अपना योगदान देते हैं। आप उनसे पूछो कि भाई आप ऐसी टीम क्यों नहीं बनाते कि जो कि चैंपियन लीग जीते। तो एम्बापे ने चैंपियन लीग फेलियर से तो अपना पल्ला झाड़ लिया। दूसरी चीज़ उसने ये चीज़ कहा कि देखो कलेक्टिव एफर्ट में psg यहाँ पर फेल होती है, लेकिन इंडिविजुअल एफर्ट में मैं बहुत सही खेल रहा हूँ। पचास गोल मैं हर सीजन का मारता हूँ, डेफिनेटली मेरे जो अपने स्टैट्स हैं, मेरे जो अपने मोमेंट्स हैं वो वन ऑफ द बेस्ट हैं, लेकिन मैं अभी भी और इंप्रूव करूंगा। एंड डेफिनेटली उसने बैलन डोर के उसमें कहा था, रेफरेंस में कहा था। साथ ही उसने सबसे बड़ा डायलॉग मारा वो ये था कि काफ़ी लोगों ने कहा कि भाई देख पर्टिकुलरली psg में क्योंकि तू लीड रोल में है और तेरी परफॉर्मेंस और हर एक्शन को कहीं ना कहीं काफ़ी नज़रिए से आंका जाता है, तो क्या तुझे इससे प्रॉब्लम है? तो उसने कहा कि देखो प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ इस बात को कि कहीं ना कहीं psg के लिए खेलना मेरे लिए हेल्प नहीं करता, क्योंकि psg एक ऐसा क्लब है जो कि डिवाइड एंड पॉलिसी रूल को फॉलो करता है, यानी कि psg अपने आप में काफ़ी बटा हुआ क्लब है और ऐसे में यहाँ पर गॉसिप होना तो बहुत ही आम बात है। अब इसके रिगार्डिंग लेटेस्ट अपडेट ये आई कि psg के छह प्लेयर्स ने कहीं ना कहीं नसर अल खलाफी को ये कहा है कि एम्बापे का जो ये स्टेटमेंट है ये इंसल्ट है। और आप में से आप सोचो कितना इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि नसर अल खलाफी के उसके बाद का रिप्लाई भी बहुत सूटेड है, मतलब अगर नसर अल खलाफी का रिप्लाई मान के चलें तो भी बहुत बढ़िया लग रहा है कि एम्बापे ने कहा, लेकिन एम्बापे ने एक महीने पहले ही रिकॉर्ड कर लिया था और तब भी उसकी थॉट प्रोसेस यही है। तो कहीं ना कहीं psg में भी कहीं ना कहीं फूट तो पड़ चुकी है। अब ये देखना पड़ेगा कि लाइक आज से अगर एक साल पहले की बात करें कि अगर psg में बीस प्लेयर भी आ जाएं जो कि एम्बापे किसी बात को खिसिया जाए और जाके psg के माई बाप को कहें कि भाई देखो एम्बापे ने ऐसा करा है इसको पनिश करो, तो उनके नंगे पिछवाड़े पे जो रैपट पड़ेंगे ना, क्योंकि एम्बापे की है यार स्ट्रॉन्ग, मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर उसका बिल्ड कर रखा है, लेकिन अब चीज़ें पलट रखी हैं।
मतलब एम्बापे के लिए यार चीज़ें काफ़ी ज़्यादा मतलब पता है खुद भी कॉम्प्लिकेट कर रहा है, लेकिन एट द सेम टाइम वो ऑलरेडी कॉम्प्लिकेटेड भी है। और एम्बापे ये समझ के बैठा है कि मैं बिल्कुल ही क्लीन इमेज के साथ निकल जाऊँ, मतलब मैं क्लीन इमेज के साथ अगर कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू करना है तो वो भी कर लूँ, या फिर मैं क्लीन इमेज के साथ रियल मैड्रिड भी ज्वाइन कर लूँ, जो कि मेरे हिसाब से प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, बिल्कुल इम्पॉसिबल है। और यही मेरा स्टैंड तब रहेगा जब वो रियल मैड्रिड को कभी ज्वाइन करेगा, अगर करेगा तो, कि उसने अपनी इमेज एट टाइम्स उसने ख़राब तो करी है, सीधी बात। इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर बार्सिलोना की, तो भाई बार्सिलोना ने काफ़ी काफ़ी बढ़िया डील यहाँ पर साइन करी है, जो कि है Brazilian striker Victor Roque, and this is very good. Like अगर आप इस प्लेयर की बात करोगे तो जो डील हुई है वो यहाँ पर लगभग काफ़ी लोग कहते हैं 2030 तक हुई है with a 1 billion euros release clause, जहाँ पर 30 मिलियन अपफ्रंट दिए गए हैं और 30 मिलियन यहाँ पर आप एड ऑन्स में दिए गए, जो कि टोटल 61 मिलियन यूरोस के आसपास आता है। लेकिन काफ़ी लोग अगर हम यहाँ पर ब्राजीलियन रिपोर्ट्स के हिसाब की बात करें तो 74 मिलियन यूरोस यहाँ पर डील हुई है, जहाँ पर एक एड ऑन बैलन डोर का भी रखा गया है, जो कि एक्चुअली में इस प्लेयर को सेकेंड मोस्ट एक्सपेंसिव ट्रांसफर बनाता है ब्राजील की हिस्ट्री में, ब्राजीलियन लीग की हिस्ट्री में, जहां पर सबसे पहले आते हैं Neymar, जब वो सेंटोस से बारसा गए थे, जो कि आई थिंक अराउंड 84 यूरोस के, 84 मिलियन यूरोस के आसपास है। उसके बाद यहाँ पर आता है विक्टर रो, जो कि अगेन बार्सिलोना आते हैं, और उसके बाद यहाँ पर आते हैं हमारे एंड्रिक, जो कि अब 2024 में रियल मैड्रिड आएंगे, वो आते हैं तीसरे नंबर पे। तो ये तो है भाई ब्राजीलियन फुटबॉल और ब्राजीलियन लीग एक एक प्लेयर को में इतना यहाँ पर पोटेंशियल और ट्रांसफर प्रॉफिट कमाती है, तो दैट इज एब्सोल्युटली अमेजिंग. इस प्लेयर की बात करते हैं, जो स्ट्रक्चर है, जो कद काठी है, वो कभी मेम्फिस डिपाई के आसपास के लगती है, लेकिन कहीं ना कहीं बार्सिलोना यहाँ पर लॉन्ग टर्म खेल रही है, गैम्बल ले रही है, जो कि उसको लेना चाहिए। अगर आप यंग प्लेयर पे, जो कि प्रॉमिसिंग यंग प्लेयर है, और विक्टर रो के लिए काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पर डिमांड थी, और विक्टर रो बारसा की जर्सी के लिए खेलना चाहता था, ऐसे में बारसा को उस पैसे को यहाँ पर निकालना था। ऐसे में एक फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट डील करके, यंग पे गैम्बल करके बारसा ने काम तो बड़ा अच्छा करा है। देखो lewandowski एक स्टॉप गैप प्लेयर है जो कि आपको 3-4 साल का गैप देगा, लेकिन आपको इवेंचुअली उसका सक्सेसर भी ढूंढना पड़ेगा, और lewandowski का सक्सेसर ढूंढना कोई आसान बात तो है नहीं। After all he is one of the best number 9 in the world, और या फिर आप कह सकते हो one of the best number 9 in the decade, या फिर हमारी जनरेशन का। ऐसे में यहाँ पर विक्टर रो उसका सक्सेसर बन सकता है, नहीं बन सकता है, चुप बहुत बढ़िया, उसका सक्सेसर बन सकता है कि नहीं बन सकता ये तो आने वाला टाइम बताएगा। लेकिन करंटली अगर हम उसके स्टैट्स की बात करें तो उसके जो पाथ है, उसका जो आगे का तरीका है, जो काम करने का तरीका है, वो डेफिनेटली इस तरीके से जाता है कि यस, वो बारसा की जर्सी पहनने के लायक भी है, डिजर्व भी करता है, और कहीं ना कहीं उसका कन्विक्शन भी उस जर्सी को रिस्पेक्ट भी देता है जो कि वो जर्सी डिमांड करती है। बाकी that's it for this episode guys. I hope आपको एपिसोड पसंद आया हो। एपिसोड पसंद आया तो एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस तरह फुटबॉल से एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल में मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tuned, stay safe and I will see you in the next episode.